Hello friends, welcome back to my channel. अस्सलाम वालेकुम। आई होप कि आप सब लोग खैरियत से होंगे। तो फ्रेंड्स, आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ besankeladdu की रेसिपी। besankeladdu सुनते ही मुंह में पानी आ गया ना। बहुत ही टेस्टी, बहुत ही लाजवाब लड्डू बन करके तैयार होते हैं और हमें ज़्यादा कुछ चीज़ों की ज़रूरत भी नहीं पड़ती। और ये सभी को बहुत पसंद होते हैं, बच्चे बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं लड्डुओं को। बहुत ही ज़्यादा स्वादिष्ट बनते हैं। आप चाहें तो किसी त्यौहार पे भी इसे बना सकते हैं, ऐसे भी घर में बनाकर आप इन्हें एंजॉय कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स चलिए अब हम इन्हें बनाना शुरू करते हैं। इन्हें बनाने के लिए हमें किन किन इंग्रेडिएंट्स की ज़रूरत पड़ेगी, आइए देख लेते हैं। तो besankeladdu बनाने के लिए सबसे पहले मैंने यहाँ लिया है 2 cup बेसन। इस कप से मैंने इसे मेज़र किया है तो ये 2 cup बेसन है, मोटा वाला बेसन है। और 1.5 cup मैंने यहाँ ली है तगार यानी कि बूरा। आप चाहें तो कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। 1 cup के करीब मैंने यहाँ घी लिया है, मेल्टेड करके अगर आप लेंगे तो 1 cup के करीब घी है। और 2 टेबल स्पून मैंने यहाँ magaj लिए हैं यानी कि खरबूजे की मींग। 5 से 6 इलायचियों को कूट कर मैंने इसका एक पाउडर बना लिया था, तो वो मैंने यहाँ लिया है हाफ चम्मच के करीब, आप देख सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं। तो यहाँ मैंने गैस का फ्लेम ऑन कर दिया है और गैस पर मैंने कढ़ाई को रख दिया है। कढ़ाई में मैंने घी भी डाल दिया है। तो अब घी को हम अच्छे से गर्म होने देंगे। घी हमारा मेल्ट होने तक हम इसे अच्छे से गर्म करेंगे। घी गर्म हो चुका है तो अब हम इसमें ऐड करेंगे जो हमने बेसन लिया था, उस बेसन को हम इसमें ऐड करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं मैंने बेसन को डालकर अच्छे से मिक्स कर लिया है और ये बेसन का कलर कितना बेहतरीन, कितना बढ़िया दिख रहा है, एकदम लाजवाब। तो हमें इस पूरे प्रोसेस को लो टू मीडियम फ्लेम पर ही करना है। कभी-कभी हम इसे मीडियम करने करेंगे, वरना हम इसे लो फ्लेम पर ही धीरे-धीरे करके बेसन को भूनेंगे, जिससे कि हमारा बेसन बहुत ही अच्छे तरीके से भुन जाए। अगर हम इसे हाई फ्लेम पर करेंगे तो हमारा जो बेसन है बहुत ही जल्दी से कलर चेंज कर देगा और जल जाएगा और इस लड्डू बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनेंगे। तो फ्रेंड्स अगर आपको अच्छे और स्वादिष्ट लड्डू बनाने हैं तो आप मेरे इस ट्रिक को फॉलो करते जाएं, आपके लड्डू भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और बहुत ही स्वादिष्ट बन करके तैयार होंगे। तो फ्रेंड्स शुरू शुरू में आपको ऐसा लगेगा कि हमारा जो बेसन है वो ड्राई है और हमारा जो घी है इसमें वो हमें कम लगेगा, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। 1 cup घी हमारे 2 cup बेसन के लिए एकदम परफेक्ट रेशो है। बहुत ही बढ़िया हमारे लड्डू बहुत ही अच्छी टेक्सचर के लड्डू बन करके तैयार होंगे। आप बस इसी तरह से पेशेंस रख के लड्डू का जो बेसन है उसे इस तरह से चलाते हुए भून लें, क्योंकि जैसे जैसे हमारा बेसन अच्छे से भुनता जाएगा वैसे वैसे ये घी रिलीज़ करेगा और ये थोड़ा लिक्विडी फॉर्म में आ जाएगा। तो इस तरह के स्टेज पर जब आएगा तब हम एक सीक्रेट चीज़ इसमें ऐड करेंगे, जिससे कि हमारे लड्डू बहुत ही दानेदार एकदम हलवाई स्टाइल बनेंगे, बहुत ही टेस्टी। तो फ्रेंड्स हम इसे अच्छे से भून लेते हैं। तो फ्रेंड्स इसे भूनते हुए 10 से 12 मिनट के करीब हो चुके हैं और आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं कि किस तरह से घी रिलीज़ करने लगा है। तो इसी तरह से हम इसे चलाते रहेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा जो बेसन है वो एकदम से पतला होना शुरू हो गया है, इसने घी रिलीज़ करना शुरू कर दिया है और अब हम इसे इसी तरह से चलाते हुए लो फ्लेम पर ही भूनेंगे। बहुत बहुत ही बढ़िया भीनी भीनी सी खुशबू आ रही है बेसन की, बहुत ही ज़्यादा।
अच्छा हमारा बेसन जो है वो भुन करके तैयार हुआ है। तो फ्रेंड्स, आप देख सकते हैं कितना अच्छा हमारा बेसन भुना है। तो अब हम इसमें एक सीक्रेट चीज़ ऐड करेंगे। यहाँ मैंने लिया है दो चम्मच पानी। दो चम्मच पानी को हम इस तरह से इस पर छिड़कते हुए डालेंगे और आप देख सकते हैं कि पानी डालते ही हमारा जो बेसन है एकदम दानेदार, एकदम खिला खिला हो चुका है और ये कितना बढ़िया दिख रहा है। एकदम खिला खिला बेसन हमारा मोतियों की तरह हो गया है, आप देख सकते हैं। तो हलवाई जो होते हैं उनका सीक्रेट यही होता है कि वो जब भी लड्डू बनाते हैं तो उनमें इस तरह से पानी ऐड करते हैं थोड़ा सा, जिसकी वजह से उनके लड्डू दानेदार और एकदम बढ़िया टेक्सचर के और बन करके तैयार होते हैं। तो फ्रेंड्स, आप इस चीज़ को ज़रूर ध्यान में रखें और जब भी besankeladdu बनाएं तो ये ट्रिक करना बिल्कुल भी ना भूलें। आपके लड्डू भी दानेदार और बहुत ही टेस्टी बन करके तैयार होंगे। तो अब हम इस मिक्सचर को एक थाली या प्लेट में निकाल लेते हैं। तो आप देख सकते हैं मैंने इसे एक थाली में निकाल लिया है और अब हम इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे। तो हमारा जो मिक्सचर है वो ठंडा हो चुका है, हल्का गर्म है ये, तो इसी इसे हमें पूरी तरह से ठंडा भी नहीं करना है और हल्का गुनगुना जब ये रह जाए तब हम इसमें सारी चीज़ों को ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ ऐड की है हरी इलायची का पाउडर और जो magaj लिया था वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। ड्राई फ्रूट्स आप कुछ भी इसमें इस वक्त ऐड कर सकते हैं, लेकिन ये बिना ड्राई फ्रूट्स के बहुत ही बढ़िया लगते हैं। तो मैंने इसमें कुछ भी ऐड नहीं किया है और अब मैं इसमें ऐड करूँगी जो मैंने तगार यानी कि बूरा रखी थी, वो बूरा हम इसमें ऐड करके और अच्छे से हाथों की मदद से इस तरह से इसे मिक्स कर लेंगे। लेकिन यहाँ पर हमें एक ख़ास बात का ध्यान रखना है कि हमारा जो बेसन का मिक्सचर है वो ज़्यादा गर्म ना हो। अगर वो ज़्यादा गर्म होगा तो हम इसमें बूरा ऐड करेंगे तो वो मेल्ट भी हो सकती है और बूरा अगर मेल्ट हो गई तो हमारे जो लड्डू हैं वो बिल्कुल भी अच्छे नहीं बनेंगे और वो प्रॉपर शेप नहीं आ पाएगी लड्डुओं की। तो फ्रेंड्स, एकदम परफेक्ट लड्डू बनाने के लिए हमें परफेक्ट मेज़रमेंट की और ट्रिक की ज़रूरत होती है। तो आप प्लीज़ इसे परफेक्ट ट्रिक से ही लड्डुओं को बनाकर तैयार करें, बहुत ही बढ़िया आपके लड्डू बनेंगे। तो अब हम इस तरह से थोड़ा सा पोर्शन लेंगे और इस तरह से दबाते हुए गोल गोल करके हम इनके लड्डू बना करके तैयार कर लेंगे। बहुत ही बढ़िया एकदम दानेदार लड्डू बन करके तैयार होंगे और इस तरह से हाथों की मदद से हम इसे घुमाते हुए लड्डू को बनाएंगे। तो आप देख सकते हैं कितना बेहतरीन, कितना बढ़िया हमारे लड्डू बन करके तैयार हुआ है। और इसी तरह से हम दोबारा लेंगे और दोबारा हम लड्डुओं को बना करके तैयार करेंगे। तो आप देख सकते हैं हमारा दूसरा लड्डू भी बन करके तैयार है। बहुत ही जल्दी से ही लड्डू बन करके तैयार हो जाते हैं, ज़्यादा चीज़ों की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं पड़ती। बस थोड़े से पेशेंस रखने होते हैं। जब हम बेसन को भूनते हैं, बेसन को भूनते वक्त हमें थोड़े पेशेंस की ज़रूरत होती है और बस हमारे जो लड्डू हैं बहुत ही बेहतरीन बन करके तैयार होते हैं। इसमें जो भी मेहनत आपकी लगेगी बेसन को भूनने में लगेगी, लड्डू को बनाने में कोई मेहनत नहीं है। बाकी आप इन लड्डुओं को एक बार बनाकर ज़रूर ट्राई कीजिएगा और सबको खिलाइएगा। त्यौहार आ रहा है तो आप इसे त्यौहार पर बनाइएगा, बहुत ही बढ़िया लड्डू बन करके तैयार होंगे, सबको बहुत ही पसंद आने वाले हैं। फ्रेंड्स, यहाँ मैं आप लोगों को एक चीज़ और बताना चाहूँगी कि अगर आपके पास मोटा बेसन ना हो, फ़िलहाल तो ये दुकान पर बहुत ही आसानी से ईज़िली अवेलेबल होता है, मिल जाता है। और अगर आपके यहाँ ये बेसन ना हो, अगर बाज़ार में ना मिले, दुकानों पे ना मिले, तो आप इसे घर पर भी बहुत ही आसानी से बना करके तैयार कर सकते हैं।
चने की दाल तो सभी के घरों में होती है। चने की दाल को अच्छे से वॉश करें और उसे ड्राई रोस्ट करें। उसे रोस्ट करने के बाद में आप उसे मिक्सी जार में डालकर दरदरा मोटा पीस लें, जिस तरह का चावल का आटा होता है ना, इस तरह से। और अगर आपके पास बारीक वाला बेसन है तो उसके भी आप लड्डू बना सकते हैं, बहुत ही बढ़िया लड्डू बन करके तैयार होते हैं। तो फ्रेंड, किसी भी ड्राई फ्रूट को कट करके आप इनकी डेकोरेशन कर सकते हैं, लेकिन यहाँ मैंने डेसिकेटेड नारियल का यूज़ किया है। आप देख सकते हैं बहुत ही बढ़िया हमारे लड्डू दिख रहे हैं। आपको जो भी पसंद हो आप उस चीज़ से इन्हें डेकोरेट करें, बहुत ही बढ़िया लड्डू बनते हैं। बिना मेवे के भी बहुत ही अच्छे, बहुत ही टेस्टी लड्डू बन करके तैयार होते हैं। हमें इन लड्डुओं में कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन उसके बावजूद भी ये बहुत ही टेस्टी, बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं। तो फ्रेंड्स, आप इन्हें अपने घर में ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको मेरी ये वीडियो कैसी लगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिए। साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कीजिए जिससे कि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक जल्द से जल्द पहुंचे और आप मेरी वीडियोस को सबसे पहले देख पाएँ। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय, अल्लाह हाफिज़।